Hello guys, welcome to my YouTube channel Nisha study point. Guys, मैं Nisha Bhardwaj आज आपके लिए लेके आई हूँ my mother at sixty six poem की line to line explanation. Guys, ये जो पोइम है माई मदर एट सिक्सटी सिक्स, इसके जो राइटर हैं वो हैं kamala das, और जो kamala das है वो एक लेडी हैं। तो गाइज, इससे जो हमारी पहली वाली वीडियो थी उसमें हमने की थी इस पोइम की डिटेल समरी। तो ये अब इस पोइम में करेंगे हम इसकी एक्सप्लेनेशन। तो गाइज, ये जो पोइम है इसमें फोर्टीन लाइन की ये पोइम है, छोटी सी पोइम है दोस्तों, ये बहुत ही आसान पोइम है। तो आइए दोस्तों, इसका पहला जो स्टैंजा है वो देख लेते हैं। Driving from my parents home to Cochin last Friday morning. जो पोइट है दोस्तों वो अपने पिता के घर से कोचिन एयरपोर्ट को जा रही थी, ड्राइविंग कर रही थी लास्ट फ्राइडे मॉर्निंग को। आई सा माई मदर, यहाँ पे पोइट कहती है मैंने अपनी माँ को देखा बिसाइड मी, जो कि मेरी साइड में बैठी हुई थी, कार में मेरी साइड में बगल में बैठी हुई थी। डोज ओपन माउथड, जो कि डोज उबासियाँ ले रही थी, ओपन माउथड खुले मुंह। Her face ashen like that, ashen होता है दोस्तों पेल, और उनका जो फेस है वो, अ, पेल दिखाई दे रहा था। ऑफ ए कॉर्पस, और जो कॉर्पस होता है दोस्तों वो एक डेड पर्सन होता है, अ, डेड बॉडी होता है। तो उसकी माँ है वो डेड पर्सन की तरह दिखाई दे रही थी, डेड बॉडी की जैसे लग रही थी। एंड रियलाइज्ड विद पेन, और उसको बहुत ही पेन हो रहा था। That she was as old as she looked, और वो बहुत ही बूढ़ी दिखाई दे रही थी, मतलब जिसकी जितनी उसकी उम्र है ना सिक्सटी सिक्स, उससे भी ज़्यादा बूढ़ी वो दिखाई दे रही थी। तो हमारा जो फर्स्ट स्टैंजा है दोस्तों वो कंप्लीट हो गया। दूसरे स्टैंजा को देखते हैं। But soon put that my put that thought away, लेकिन जल्द मैंने जल्दी ही उन विचारों को, अम, बुरे विचारों को अपने दिमाग से निकालने की कोशिश की। And looked out at young trees sprinting, और फिर मैंने कार से बाहर लुक्ड आउट देखना शुरू कर दिया at young trees sprinting, young trees को जो कि पीछे की तरफ भागते हुए दिखाई दे रहे थे। The mercy children spilling out of their homes, और जो प्यारे प्यारे बच्चे थे spilling out of their homes, वो अपने घरों से निकलते दिखाई दे रहे थे और बहुत ही खुश थे, वो खेल रहे थे। But after the airport security check, अब वो जो पोएट है दोस्तों वो एयरपोर्ट पर पहुंच चुकी हैं और सिक्योरिटी चेक के पास पहुंच गई है। Standing a few yards away I looked again at her, वो पोएट कहती है दोस्तों स्टैंडिंग ए फ्यू यार्ड्स, कुछ ही गजों की दूरी पर खड़ी थी पोएट एंड उसकी माँ से, and I looked again at her, और मैंने अपनी माँ को एक बार दोबारा से देखा। थर्ड स्टैंजा दोस्तों, Wan pale as a late winter moon and felt that old familiar ache. Wan pale as a late winter moon. यहाँ पे जो कंपेयर किए गए दोस्तों, पोइट ने कंपेयर की गई है, कंपेयर किया कि जो उसकी माँ का पेल फेस है वो लेट विंटर मून सर्दियों के चाँद की तरह दिखाई दे रहा है। जिस तरह पीला पीला चाँद दिखाई देता है दोस्तों सर्दियों में, वैसे उसकी माँ का फेस दिखाई दे रहा है। And felt that old familiar ache, और उसने अपनी माँ को देखकर अपने मतलब पुराने दर्द को एहसास किया। माई चाइल्डहुड फियर, उसके बचपन का, बचपन के दुख को एहसास किया, याद किया। But all I said was, लेकिन उसने केवल यही कहा, सी यू सून अम्मा, कि हम जल्दी ही मिलेंगे अम्मा। ऑल I did was, लेकिन उसने जो किया था वो smile and smile and smile. और उसने कुछ भी नहीं कहा दोस्तों, उसने कहा सिर्फ, उसने हंसा, थोड़ी सी स्माइल करी माँ, अपनी माँ को और उसको विदाई दे दी। तो दोस्तों ये जो हमारी पोइम है वो कंप्लीट हो गई है। और कमेंट्स में बताएँ दोस्तों कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, और चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना नहीं भूलें। और कमेंट्स में बताएँ दोस्तों कि आपको और कौन-कौन सी पोइमों की वीडियो चाहिए या एक्सप्लेनेशन चाहिए। धन्यवाद दोस्तों।